Hello everyone, welcome back to my channel. हमारी ये वीडियो UP B.ED pool counselling से रिलेटेड है। इस न्यूज़ में आपको बताया गया है कि आपकी पूल काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी, उसमें कौन-कौन पार्ट ले सकते हैं और पूल काउंसलिंग से रिलेटेड दो तीन वीडियो मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड है, आप वहां पर भी सारी प्रोसेस देख सकते हैं। तो चलिए हम न्यूज़ देखना स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, यूपी बीएड दाखिले से छूटे अभ्यर्थियों को 16 दिसंबर से मिलेगा अंतिम मौका। ओके, अब आपके पास लास्ट मौका है, तो कौन-कौन ये काउंसलिंग कर सकते हैं हम आगे बढ़ के आपको बताएंगे अभी। तो ये काफ़ी लोग कह रहे थे कि 13 से आपकी पूल काउंसलिंग स्टार्ट होगी, तो 13, 14, 15 को फोर्थ फेज़ का डेटा रिकन्सिलेशन है। आपकी जो पूल काउंसलिंग है वो 16 दिसंबर से स्टार्ट होगी। 16, 17, 18, 19 इन चार दिनों तक आपकी पूल काउंसलिंग चलेगी। 20 को आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा। 21, 22 और 23 को आपको कॉलेज में रिपोर्ट करना है। चलिए आगे देख लेते हैं हम। यहाँ पर दिया हुआ है, राजधानी लखनऊ समेत उत्तर प्रदेश बीएड कॉलेजों में दाखिले के लिए आयोजित काउंसलिंग का चौथा चरण बुधवार को पूरा हो गया। इसमें स्टेट रैंक 2,40,001 से अंत तक के सभी अभ्यर्थियों को बुलाया गया था, लेकिन कुल 20,538 ने पंजीकरण कराया। सोचिए कितने कम कैंडिडेट्स ने पंजीकरण कराया है, रजिस्ट्रेशन कराया है। तो अभी भी जिनकी रैंक अच्छी खासी है उनको एडमिशन उनकी पसंद का मिल सकता है, लेकिन जिनकी रैंक बहुत ज़्यादा है, अगर उनको ये लग रहा है कि उनको सीट नहीं मिल पाएगी तो आप पूल काउंसलिंग प्लीज़ ना करें, क्योंकि आपकी फ़ीस वहाँ पर फंस जाएगी। फिर आप कोशिश करें कि आप किसी कॉलेज में बात करके आप डायरेक्ट काउंसलिंग कर लें, करें, सॉरी डायरेक्ट एडमिशन लें, जो कि 24 तारीख से स्टार्ट होगा। बाकी अगर कोई कॉलेज आपसे ये कहते हैं कि हमारे कॉलेज में आपको सीट आराम से मिल जाएगी तो और पूल काउंसलिंग में वो अवेलेबल रहेगी, तो फिर आप पूल काउंसलिंग भी कर सकते हैं। आगे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, और 17,125 अभ्यर्थियों को सीट आवंटित हुई है। 20,000 कुछ ने रजिस्ट्रेशन कराया और किसी कारण से कुछ कैंडिडेट्स ने एडमिशन नहीं लिया या फ़ी पे पे नहीं की अभी तक, तो उसको देखते हुए सिर्फ 17,125 लोगों ने ही को ही अभी तक सीट्स अलॉट हुई हैं, तो बहुत कम कैंडिडेट्स को हुई हैं। राज्य प्रवेश समन्वयक प्रो, प्रोफेसर अमिता वाजपेयी ने बताया कि छूटे हुए अभ्यर्थियों को पूल काउंसलिंग के रूप में एक अंतिम मौका भी दिया जाएगा। इसके लिए आगामी 16 दिसंबर से ऑन, ऑनलाइन पंजीकरण कराएंगे। 16 दिसंबर से अपनी काउंसलिंग आप स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए पूल काउंसलिंग में कौन-कौन पार्ट ले सकता है। पूल काउंसलिंग के लिए केवल वही अभ्यर्थी प्रतिभाग कर सकते हैं जिन्होंने मुख्य काउंसलिंग से प्रतिभाग में प्रतिभाग नहीं किया, जिन्होंने ये जो मेन काउंसलिंग थी, जो चार फेजेस थे, उनमें पार्ट नहीं लिया किसी कारण से, उनकी रैंक थी वहाँ पर, तो ऐसे कैंडिडेट्स यहाँ पर पार्ट ले सकते हैं।
या मुख्य काउंसलिंग में प्रतिभाग किया था किंतु उन्हें कोई सीट आवंटित नहीं हुई। मतलब आपने आप रजिस्ट्रेशन किया था, काउंसलिंग की थी, लेकिन आपको कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, आप भी पूल काउंसलिंग कर सकते हैं। या वे अभ्यर्थी जिन्हें मुख्य काउंसलिंग के किसी भी चरण में सीट आवंटित हुई किंतु शेष शुल्क का भुगतान करने में विफल रहे। आपको कॉलेज तो अलॉट हो गया, लेकिन आपने जो बैलेंस फ़ी थी कॉलेज की, या तो आपको कॉलेज पसंद नहीं आया या आप लेट हो गए, जो भी रीज़न रहा आपने फ़ी पे नहीं की, तो आप आकर यहाँ पर पूल काउंसलिंग कर सकते हैं, लेकिन आपके वो पाँच हज़ार रुपये रिफ़ंड नहीं होंगे। काउंसलिंग में अभ्यर्थियों को पंजीकरण के समय ही बावन हज़ार रुपये का शुल्क जमा करना होगा। इसमें डायरेक्ट आपको पूरी फ़ी एक साथ पे करनी है। यदि उन्हें कोई महाविद्यालय आवंटित होता है तो यह शुल्क उन्हें किसी भी दशा में वापस नहीं किया जाएगा। इस पॉइंट पर आप बहुत ज़्यादा जोर दीजिए। तो अगर आपको लगता है कि आपको कॉलेज नहीं मिल पाएगा, आपकी रैंक बहुत ज़्यादा है, लाखों में आपकी रैंक है, तो आप डायरेक्ट एडमिशन के लिए बात करें, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। या फिर आप सिर्फ वही कॉलेज फिल करें जो आपको चाहिए, अगर वो आपको मिलता है तो सही है, नहीं मिलता है तो फिर कोई बात नहीं, फिर आपके पैसे आपको वापस मिल जाएंगे। पर ऐसा कोई कॉलेज आप मत फिल कीजिए कि जो आपको नहीं चाहिए और आपको वो मिल जाए तो आपको वहाँ पर एडमिशन लेना ही पड़ेगा। ओके, तो ये थी हमारी न्यूज़। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.